कैसे होने जा रहा है बॉलीवुड को पांच हजार करोड़ का फायदा, अस्सी हजार रुपए एकड़ के भाव से क्यों लेना पड़ा खेत? दबंग थ्री की शूटिंग कब से शुरू हो रही है? डॉन थ्री को लेकर क्या कहा शाहरुख खान ने? जी हां दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Bollygrad Studioz की बॉलीवुड अपडेट में। salman khan की बहुचर्चित फिल्म भारत का अंतिम शेड्यूल शुरू हो चुका है। इस बात की जानकारी सोशल मीडिया पर फिल्म के निर्देशक ali abbas zaffar ने दी है। इस बारे में लिखते हुए ali abbas zaffar कहते हैं, फिल्म भारत का अंतिम शूटिंग शेड्यूल आज से शुरू हो गया है, अब ईद दूर नहीं। गौरतलब है कि ये फिल्म ईद के मौके पर रिलीज होने वाली है। फिल्म भारत में salman khan के अलावा तब्बू, दिशा पाटनी, कैटरीना कैफ की अहम भूमिका होगी। इस फिल्म का निर्देशन ali abbas zaffar कर रहे हैं, लेकिन प्रियंका ने शादी के कारण फिल्म से अपना नाम वापस ले लिया था। आपको बता दें कि पिछले दिनों salman khan पंजाब के बल्लोवाला गांव में फिल्म भारत की शूटिंग कर रहे थे, जहां पर उन्होंने बाघा बॉर्डर का सेट बनवाया था। इसके लिए उन्होंने चार किसानों की अस्सी हजार रुपए एकड़ के भाव से खेत भाड़े पर लिए थे, लेकिन इसके चलते अगल-बगल के किसानों और दूसरे गांव के लोगों को भारी परेशानियों का सामना करना पड़ा था। salman khan की फिल्म भारत की शूटिंग होने के चलते पहले पुलिस वालों ने और बाद में फिल्म निर्माण कंपनी और salman khan के बॉडीगार्ड ने आम लोगों को यहां से वहां आने जाने में रोड़े अटका रखे थे। साथ ही कुछ लोगों के तो उन्होंने बाकायदा पास भी बनवा रखे थे, जैसे कि बॉर्डर के इलाकों के किसानों के बने होते हैं। किसानों का कहना था कि इस मुसीबत के चलते उन्हें खेती किसानी करने में भारी परेशानी हो रही थी। फिल्म भारत सलमान की अब तक की विदेशों में शूट की गई सबसे बड़ी फिल्म होने की बात कही जा रही है। बॉलीवुड फिल्मकार अरबाज खान का कहना है कि बहुत जल्द दबंग थ्री की शूटिंग शुरू होगी। अरबाज खान ने salman khan को लेकर दबंग और दबंग टू जैसी कामयाब फिल्में बनाई हैं। काफी समय से दबंग थ्री बनाने की बात हो रही है, लेकिन salman khan के व्यस्त होने के कारण बात नहीं बन पाई। अरबाज खान ने बताया कि दबंग थ्री का पहला शेड्यूल इस साल अप्रैल के महीने में शुरू होगा। बिग बॉस का बारहवां सीजन खत्म हो चुका है और भारत के अंतिम शेड्यूल की शूटिंग बाकी है। इसके बाद सलमान दबंग थ्री की शूटिंग शुरू करेंगे। अरबाज ने बताया कि अभी लोकेशन देखने का काम चल रहा है और जल्द ही उसे फाइनल कर दिया जाएगा। साथ ही बाकी की स्टार कास्ट भी फाइनल कर ली जाएगी। दबंग थ्री में भी सलमान के साथ सोनाक्षी सिन्हा होंगी। माना जा रहा है कि सलमान दबंग थ्री को इसी साल के अंत में रिलीज करेंगे। उनकी पिछली दोनों दबंग फिल्मों में से एक को अभिनव कश्यप और दूसरे को उनके भाई अरबाज खान ने निर्देशित किया था, लेकिन इस बार दबंग का निर्देशक बदल गया है। दबंग थ्री का निर्देशन प्रभु देवा करेंगे। आपको बता दें कि प्रभु देवा इससे पहले salman khan की वांटेड मूवी को भी डायरेक्ट कर चुके हैं। इन दिनों एक से बढ़कर एक बड़ी फिल्मों के ऐलानों का दौर चल रहा है। 2019 की शुरुआत से ही बॉलीवुड के लगभग सभी सुपरस्टार अपने आने वाले प्रोजेक्ट्स की तैयारी में जुट गए हैं। इसी बीच हाल ही में एक और बड़ी फिल्म को लेकर तगड़ा ऐलान हो गया है। ये फिल्म इंडस्ट्री की मोस्ट अवेटेड फिल्मों में से एक है, जिसको लेकर चर्चाएं तो काफी पहले से चल रही थी, लेकिन अब जाकर इस फिल्म का ऐलान हुआ है, यानी कि फिल्म 2019 के आखिरी तक रिलीज हो सकती है। दरअसल हम बात कर रहे हैं 2006 में आई शाहरुख खान की धमाकेदार फिल्म डॉन 2 का सीक्वल यानी कि डॉन 3। जी हाँ, हाल ही में निर्माता फरहान अख्तर ने डॉन 3 को लेकर एक बड़ा बयान दिया है। फरहान अख्तर ने मीडिया के सवालों का जवाब देते हुए कहा था, हम डॉन 3 पर काम कर रहे हैं, जल्दी इसको लेकर बड़ी अनाउंसमेंट की जाएगी, इसके लिए आपको और थोड़ा सा वेट करना होगा। फरहान के इस बयान के बाद फरहान के इस बयान के बाद एक बात तो साफ हो गई है कि फरहान के इस बयान के बाद एक बात तो साफ हो गई है कि इस फिल्म का इस फिल्म का ऑफिशियल अनाउंसमेंट हो जाएगा। बता दें कि 2006 में आई डॉन 2 में शाहरुख खान ने लीड रोल निभाया था। माना जा रहा है कि डॉन 3 में भी वो ही नजर आएंगे। पिछले साल आई शाहरुख खान की बिग बजट फिल्म जीरो ने ऑडियंस को निराश किया था। ऐसे में डॉन 3 शाहरुख के लिए किसी लॉटरी से कम नहीं होगी। डॉन 3 की शूटिंग पर काम शुरू करेंगे। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, भारत, दबंग 3 और डॉन 3 जैसी फिल्मों से बॉलीवुड को 5000 करोड़ का फायदा हो पाएगा या नहीं? आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं। लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें and don't forget to press the bell icon for more updates and notifications.